आपने तो हज़ारों बार ठेकुआ की रेसिपी बनाई होंगी अपने घर पर, बट पहली बार बनाइए Authentic ढंग से ठेकुआ और इस छठ आप अपने घर पर इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। I am sure आपको ये बहुत ही पसंद आएगी। तो चलिए बनाते हैं आज की Authentic ढंग से ठेकुआ की रेसिपी। बट उससे पहले मैं खुशबू कनौजिया और मैं अपने चैनल GharKaZaikaWithKhushbu में आपका स्वागत करती हूँ। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल मेरे वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलिए बनाते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर एक बर्तन लेंगे और उसमें ऐड करेंगे गुड़। गुड़ को सिर्फ यहाँ पर हमें पिघलाना है। तो पिघलाने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा पानी और इसे पिघलने देंगे। आप चाहे तो आप गुड़ को थोड़ा-थोड़ा पीस में कट कर कर भी ऐड कर सकते हैं। इससे गुड़ जल्दी ही पिघल जाएगा। और अगर आप चाहें तो गोला भी ऐड कर सकते हैं। देखिए कितना जल्दी पिघल चुका। तो हम इसे सिर्फ पिघलाना है। तो ये अच्छी तरह से पिघल गया है। अब हम इसे गैस से उतार लेंगे और इसे ठंडा होने देंगे, क्योंकि ये बहुत ही गर्म होता है और आप इसे सावधानी से कीजिएगा। तो हम यहाँ पर आधा के जी आटा लिए हैं और ये गेहूं का आटा है और ये थोड़ा दरदरा आटा है। ठेकुआ बनाने के लिए थोड़ा दरदरा आटा ही अच्छा होता है। फिर हम इसमें ऐड करेंगे इलायची और कद्दूकस किया हुआ नारियल। आप इसमें कद्दूकस किया हुआ नारियल ही ऐड करिएगा, क्योंकि ये नारियल जब आप ठेकुआ को फ्राई कीजिएगा तो कटा हुआ नारियल सब बाहर निकल जाता है। सो आप इसमें कद्दूकस किया हुआ नारियल ही ऐड कीजिएगा। और हम फिर इसमें ऐड करेंगे घी। घी हम यहाँ पर दो चम्मच ऐड करेंगे। आधा के जी आटा के लिए दो चम्मच घी परफेक्ट है। इससे हमारी ठेकुआ थोड़ा खास्ता भी बनेगी और क्रिस्प भी। और छठ पर्व में घी का ही इस्तेमाल किया जाता है। मैं आपको कोई भी चीज़ गलत नहीं बताऊंगी। आप रिफाइंड का यूज मत कीजिएगा अगर आप छठ पर्व के लिए बना रहे हैं तो। या देखिए हाथ में लेने के बाद ये मुट्ठी की तरह बन गया, तो हमारे लिए घी ये परफेक्ट है। फिर हम इसमें पिघला हुआ गुड़ ऐड कर कर इसे एक टाइट डो तैयार कर लेंगे। और गुड़ सर्दी के मौसम के लिए बहुत ही अच्छा होता है हमारे हेल्थ के लिए। सो गुड़ को आप हर सर्दी में ज़रूर खाइए। इससे हमारे शरीर को गर्माहट मिलती है और हमारे शरीर को बीमारी से लड़ने का ताकत भी। सो आप गुड़ का इस्तेमाल ज़्यादा कीजिएगा सर्दी के मौसम में। फिर इसमें जो लगा हुआ पिघला गुड़ है हम उसे क्यों वेस्ट करें, हम उसे भी इसमें ऐड कर देंगे आटे के साथ सान सान कर।
सच में ये ठेकुआ बहुत ही अच्छा और सॉफ्ट बनेगा। आप ज़रूर इसे ट्राई करिएगा अपने घर पर। और इसे हम मसल मसल कर टाइट डो तैयार कर लेते हैं। तो लीजिए, हमारा डो तैयार हो चुका है। आप चाहें तो आप इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हैं। तो हमारा डो यहाँ पर देखिए तैयार हो चुका है। हम इसे भागों में डिवाइड कर चुके हैं और फिर हम इसे छोटे-छोटे बॉल्स बना लेंगे। तो चलिए हम इसका थोड़ा छोटा-छोटा बॉल्स तैयार कर लेते हैं। बॉल थोड़ा छोटा-छोटा ही बनाइएगा। अगर आप चाहते हैं बॉल्स थोड़ा बड़े बनाने के लिए तो आप बड़े भी बना सकते हैं। मैं तो अपने घर पर छोटे-छोटे ही बॉल्स बनाती हूँ। इसी तरह से हम सारे बॉल बना लेंगे। और मैंने कद्दू भात की रेसिपी भी अपने वीडियो पर अपलोड की हुई हूँ। अगर आप चाहते हैं उसे देखना तो आई बटन पर क्लिक कीजिए। सारे बॉल अब तैयार हैं। इस तरह से बॉल्स बनाकर हमें काम करने में आसानी भी होगा। तो लीजिए, ये सारे बॉल तैयार हैं और हम एक तरफ घी को गर्म होने के लिए रख देते हैं, क्योंकि छठ पर्व में घी का इस्तेमाल ही किया जाता है। और हम यहाँ पर एक सांचा लेंगे और सांचे, सांचे में थोड़ा सा घी लगाकर बॉल्स को इसमें ठोक लेंगे। इससे हमारी बॉल्स में एक शेप आ जाएगा। और अगर आप छठ पर्व में बनाइएगा तो आप ये सारे का यूज करिएगा, और अगर आप डेली बनाना चाहते हैं तो आप सिर्फ राउंड वाले का ही इस्तेमाल कीजिएगा। मैं आपको पूरे Authentic ढंग से ही ठेकुआ की रेसिपी बता रही हूँ, तो आप बिना स्किप किए मेरे वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। इसे हल्के हाथों से हम फैलाते जाएंगे ताकि इसमें एक शेप आ जाए। तो लीजिए, ये तैयार है। इसी तरह से हम बाकी को भी बना लेते हैं।
तो हम यहाँ पर एक गिलास पानी रखे हैं। तो आप वो सोच रहे होंगे कि खुशबू आप ये पानी क्यों रखते हो। अगर आप पानी बगल में फ्राई किए हुए कढ़ाई के पास रखिएगा ना तो तेल या घी कम लगेगा। तो फिर हम इसमें गर्म किया हुआ घी में ठेकुआ को ऐड कर देंगे और इसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। और आँच को हमेशा धीमी रखिएगा। आँच हल्का धीमी रहेगा ना तो हमारे ठेकुआ थोड़े क्रिस्प बनेंगे। और जब ये एक तरफ से कुक हो जाए, हल्का गोल्डन ब्राउन हो जाए, तब हम इसे पलट देंगे और आँच को हल्का हाई कर लेंगे और इसे दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन होने तक हम कुक करेंगे। इस, इसे ब्राउन होने तक कम से कम 10 से 10 मिनट ज़रूर लगता है। तो लीजिए, ये गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब हम इसे कढ़ाई से बाहर निकाल लेते हैं। और हम इसी तरह से बाकी को भी छान लेंगे। जब ये गर्म रहेगा ना तो थोड़ा मुलायम रहेगा और जैसे जैसे ये ठंडा होते जाएगा वैसे वैसे ये थोड़ा थोड़ा खास्ता होते जाएगा। तो आप डरिएगा नहीं कि हमारी ठेकुआ थोड़ा ख़राब बन गई, वो शुरुआत में थोड़ा सॉफ्ट रहता ही है। तो लीजिए, तैयार है गर्मा गर्म खास्ता ठेकुआ, और वो भी Authentic ढंग से। तो आप इस छठ को इसे ज़रूर ट्राई करिएगा अपने घर पर और हमें कमेंट कर कर बताइएगा कि ये कैसा बना है। ये देखने में लग रहा है ना खूबसूरत, क्योंकि GharKaZaikaWithKhushbu में जो दिखता है वही पकता है। तो देखिए ये कितना क्रिस्प है, मैं आपको दिखाती हूँ कि ये कितना क्रिस्प बना हुआ है। है ना ये बहुत ही क्रिस्प और खाने में उतना ही स्वादिष्ट। यकीन नहीं होता तो आप इसे एक बार अपने घर पर ज़रूर ट्राई करिएगा। I hope आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे एक लाइक और अपने फ्रेंड फैमिली में शेयर ज़रूर करें और इसके इंग्रेडिएंट्स को भी नोट कर ले ताकि आप बनाएं।
और अगर आप फर्स्ट बार मेरे चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मुझे सपोर्ट कीजिए ताकि मैं इस तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो आपके लिए हमेशा लाती रहूं अपने इसी चैनल GharKaZaikaWithKhushbu में। जब तक खुश रहिए, खुशियां बांटते रहिए और आसपास सफाई बनाए रखिए। Thank you, thank you for watching, take care and NAMASKAR।